Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज यहाँ पे पेड़े बना रहे हैं, वो भी बिल्कुल मैदा से बना रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, एक कप मैदा ले लिया हमने छान के। इधर गैस पे कढ़ाई रख दिया, गैस ऑन कर दिया। तो चलो एक कप भर के मैदा डाल दिया हमने। और इस तरह लो टू मीडियम रख के इसको चलाते हुए और सिकाई कर ले इसके अच्छे से। जब तक सिकाई करना है, थोड़ा सा कलर चेंज ना हो जाए, जब तक इस तरह घुमाते हुए इसकी सिकाई कर लेंगे। अब यहाँ पे क्या करना है, गैस को हमने थोड़ा सा स्लो कर दिया था मैदा का, और इधर यहाँ पे गैस पे पतीला रख दिया। इसमें एक कप चीनी डालेंगे और इसकी चाशनी बनाएंगे हम। और एक कप चीनी का आधा कप पानी डालना है यहाँ पे, इससे ज़्यादा पानी यहाँ पे नहीं डालना चाशनी बनाने के लिए। और यहाँ पे गैस चला दिया है और चलाते हुए इसकी चाशनी बना ले। एक तार की चाशनी बनानी है इसकी, तो इस तरह कंटिन्यू चला के हुए चाशनी बना लेते हैं। अब यहाँ पे चाशनी जब तक बनती है, जब तक हमारे जो मैदा है उसको देख लेते हैं। ये देख सकते हैं इसका कलर आपको लग रहा होगा, पहले वाइट था और अभी थोड़ा सा चेंज लग रहा है। और इस तरह से हमने यहाँ पे चेंज कर लिया कलर। अब यहाँ पे दो चम्मच देसी घी डालेंगे। इस तरह यहाँ पे देसी घी डाल दिए दो दो चम्मच, और इसको भी मिक्स कर लेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे हमने गैस अभी तक भी लो टू मीडियम रखा है, उसी पे इसको मिक्स करके और चला लेना है। दो मिनट घी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह। और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। घी का जो टेक्सचर है, जो घी की खुशबू है बहुत ही अच्छी है। जो मिठाई है उसको अच्छे से बना देती है मिठाई को घी डालने के बाद। तो यहाँ पे जो चाशनी थी बिल्कुल तैयार होगी और चाशनी एक तार की बन चुकी है। गैस यहाँ पे ऑफ कर दिया। अब इसको क्या कर ले, थोड़ी सी ठंडी करेंगे हम। और इधर हमारा जो कढ़ाई में हमने जो घी मिक्स किया था अच्छे से मिक्स हो गया और घी डाल के दो मिनट इसको चला लिया है इस तरह। तो इसका कलर देख सकते हैं कितना अच्छा सा चेंज हो गया। अब यहाँ पे एक कप यहाँ पे मिल्क पाउडर डालेंगे। आप यहाँ पे मिल्क पाउडर ज़्यादा भी कर सकते हो, थोड़ा कम भी कर सकते हो। यहाँ पे एक कप डाल रहे हैं। ये मिठाई बिल्कुल हलवाई स्टाइल में बना रहे हैं। थोड़ा सा हलवाई यहाँ पे डाल देते हैं, थोड़ा यहाँ पे डाल देते हैं हलवाई, मिल्क पाउडर नहीं डालते और थोड़ा सा मावा का इस्तेमाल करते हैं हलवाई। तो हम यहाँ पे उसकी जगह मिल्क पाउडर डाला है। मिल्क पाउडर ये डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया इसको। और यहाँ पे गैस बंद कर देना है और इसको चलो ठंडा कर लेते हैं। तो इस तरह यहाँ पे हमने ठंडा कर लिया, गैस से नीचे उतार दिया कढ़ाई को, गैस पे नहीं है। और ये हमारा जो यहाँ पे मैदा डाला था, मिल्क पाउडर डाला था, अच्छे से ठंडा भी हो गया। और इधर हमारी चाशनी भी थोड़ा ठंडी भी होगी, हल्की सी गुनगुनी सी चाशनी गर्म है, ज़्यादा गर्म नहीं छोड़ा, ज़्यादा एकदम ठंडा भी नहीं किया। और देख सकते हैं एक तार की चाशनी यहाँ पे बनी है हमारी। तो चलो इस मैदे के अंदर यहाँ पे चाशनी को मिक्स कर देंगे। और ये चाशनी डाल दिए अच्छे से, जो मैदा है चाशनी के अंदर इस तरह चलाते हुए मिक्स कर लेना है बिल्कुल। ये मिठाई बहुत ही अच्छे बनने वाली है। तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो। और आप भी इस तरह मिक्स करके ये मिठाई को बहुत ही अच्छी तरह आप बना सकते हो। तो ये देख सकते हैं अब गैस पे हमने रख दी कढ़ाई, गैस ऑन कर दिया। तो चल कंटिन्यू इसको चलाते हुए आपको दिख रहा होगा इसमें जो डली आपको नज़र आ रही है, कोई बात नहीं, यहाँ पर आप जैसे कि बिगनर हो, इस तरह आपको लग रहा है, डर लग रहा है कि मिल्क पाउडर की थोड़ी डली गिर जाती है तो आप चाहे तो यहाँ पर थोड़ा सा दूध लेके उसका मिक्स करके भी डाल सकते हो। तो इस तरह हमने डाल दिया, बिल्कुल हम चलाते चलाते इसको बिल्कुल मेल्ट कर लेंगे, बिल्कुल डरने वाली कोई बात नहीं है। तो इस तरह कंटिन्यू चलाएँगे तो यहाँ पे छः से सात मिनट इस तरह चलाया हमने और ये बिल्कुल बिल्कुल तैयार हो गया। ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह यहाँ पे हमारे जो कढ़ाई में आपको दिख रहा होगा, जो बर्फ़ी जम के बहुत ही अच्छे से तैयार हो जाएगी, बिल्कुल तैयार होगी। अब यहाँ पे क्या करना है, गैस की फ्लेम हमने ऑफ़ कर देनी है और इधर हमें इसको एक बटर पेपर के ऊपर निकालना है। तो उसके लिए यहाँ पे बटर पेपर ले लिया हमने और बटर पेपर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप थाली ट्रे जो भी आपके पास बर्तन है उसमें ये बर्फ़ी को सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने बटर पेपर के ऊपर थोड़ा सा देसी घी डाल दिया थोड़ा सा और इस तरह यहाँ पे फैला लिया, इस तरह हाथों के सहायता से इस तरह चिकना कर लिया पेपर को। आप यहाँ पे थाली में भी जमा सकते हो, थोड़ा घी डाल के चिकना करके थाली में ये बर्फ़ी को सेट कर सकते हो। तो चलो बैटर को निकाल लेते हैं, बर्फ़ी का बैटर को यहाँ पे जो मिठाई का बैटर है उसको यहाँ पे निकाल देंगे। ऐसा ये थोड़ा सा लिक्विड ही छोड़ा है, बिल्कुल यहाँ पे टाइट नहीं किया है। तो ये क्या है, बहुत ही अच्छे से ये बन जाएगी मिठाई, बहुत ही प्यारी लगेगी ये। और इस तरह बटर पेपर से क्या है, जो चारों तरफ़ से इस तरह हम हाथों से इस तरह इसको थोड़ा सा मसल लेंगे, उससे क्या होगा, जो हमारी मिठाई बहुत ही ज़्यादा इसका स्वाद और बढ़ जाएगा, बहुत ही टेस्टी और लगेगी ये। तो इस तरह यहाँ पे चलाते चलाते हमें साइड से हमारे जो <clears throat> बर्फ़ी का जो टेक्सचर है बहुत ही अच्छा ठंडा भी हो जाएगा। ये देखिए हमने चलाते हुए दो तीन मिनट हो गए इस तरह हाथों से जो बटर पेपर के ऊपर इस तरह हम चलाते चलाते इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और अभी छः सात मिनट इसको छोड़ देंगे। छः सात मिनट यहाँ पे हमने इसको ठंडा किया है और एकदम सेट हो गई, आपको दिख रहा होगा जो गोली हमने तोड़ के बनाई है बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। तो इसकी आप चाहे तो इसी टेक्सचर पर आप चाहे तो यहाँ पे बर्फ़ी का भी शेप दे सकते हो। हम यहाँ पे बर्फ़ी का शेप नहीं दे रहे, इसकी पेड़े बनाएँगे। तो यहाँ पर आप इसको सेट कर सकते हो बर्फ़ी का, अगर बर्फ़ी का शेप देने वाले हो तो यहाँ पे। तो इस तरह हम बर्फ़ी का शेप नहीं दे रहे, यहाँ पे पेड़े बना रहे। तो छोटे छोटे इसके जैसे पेड़े होते हैं उसी यहाँ पे साइज़ के पेड़े तोड़ के हम कर लेते हैं तैयार। ये मिठाई बहुत ही अच्छी लगती है खाने में और बहुत ही कम रेट में आपको गिरेगी यहाँ पे। और इस तरह देखो बाकी पेड़े भी हम बना के तैयार कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं हमने बाकी पेड़े भी तैयार कर लिए और ये दिखने में बहुत अच्छे दिख रहे हैं। हमने यहाँ पे गार्निश कर ली, जो हमारे ड्राई फ्रूट थे उसको डाल के थोड़ा सा चांदी का बरक भी लगाया। आज की रेसिपी कैसी लगी वो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। बिल्कुल परफेक्ट बनी है हमारी ये मिठाई। एक बार घर में आप भी ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छी लगेगी ये मिठाई बनने में और।